Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ weight loss tutorial, जिसमें कुछ एक्सरसाइजेज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगर रेगुलरली आप इन्हें फॉलो करते हो तो आप जो है अपना वेट बहुत जल्दी रिड्यूस कर सकते हैं। डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितनी कर मेहनत करते हो। देखिए, जब तक मेहनत नहीं करेंगे तब तक weight loss तो नहीं हो पाएगा। अगर आप सोचते हो कि कोई ऐसा ड्रिंक आप पी लोगे जिससे कि रातों रात आपका वेट घट जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। और ये जो आप ड्रिंक पीते हो इससे ना हमारी बॉडी में बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी हो जाते हैं। तो इस तरह की चीज़ों से हमेशा बचना चाहिए और वेट रिड्यूस करने के लिए एक्सरसाइज ही एकमात्र साधन है।
जिससे कि
अपना इम्यून सिस्टम भी बूस्ट रखते हो और साथ ही साथ आपकी बॉडी भी फिट रहती है। हर तरह की समस्याओं का समाधान होता है। अगर आप रेगुलरली एक्सरसाइज करते हो तो आपको कोई भी समस्या नहीं होती। आपकी स्किन अच्छी हो जाएगी, बाल बढ़ेंगे और बॉडी फैट जो है वो भी रिड्यूस होगा। साथ ही साथ आपका इम्यून सिस्टम भी बूस्ट रहेगा, तो कोई भी बीमारियाँ आपको छू भी नहीं सकती हैं। तो बस जी, आज से ही स्टार्ट कर लीजिए। बहुत अगर हैवी नहीं करनी है, थोड़ी थोड़ी से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जैसा मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, एकदम से बहुत सारी एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करनी है आपको। थोड़ा थोड़ा करके स्टार्ट कीजिए। जैसे ही आपकी बॉडी जो है हैबिचुअल होती जाती है तो उसको आप फिर थोड़ा थोड़ा करके बढ़ा सकते हो।
थोड़ी सी हेल्प
आप ज़रूर ले सकते हो फास्ट वेट रिडक्शन के लिए। उसके लिए आपको क्या करना है, आप गर्म पानी का इस्तेमाल कीजिए। गर्म पानी में आपको कुछ और एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि गर्म पानी अगर आप रेगुलरली पीते हो ना तो उससे भी आपका वेट जो है ना बहुत ही तेज़ी से घटता है। साथ में अगर आपने थोड़ी सी एक्सरसाइज कर ली है तो बस भाई, अब आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गर्म पानी जितना आप चाय गर्म पीते हो उतना कर आप जब भी आपको एक्सरसाइज करनी है तो उससे लगभग आधा घंटा पहले ले लीजिए। और जब आप एक्सरसाइज कर चुके हो तो उसके बाद भी आप ले सकते हो।
चलिए बहुत हो।
गई हैं बातें, पहले देख लेते हैं कि कौन सी एक्सरसाइज है, कैसे करनी है।
कोई भी एक्सरसाइज करने से पहले वार्म अप होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि तभी आपकी बॉडी जो है एक्सरसाइज करने के लिए रेडी होगी, नहीं तो आपकी बॉडी में लचक वगैरह आने का खतरा रहता है। इसलिए वार्म अप होना बहुत ज़रूरी है। मैं यहाँ पे रस्सी कूद रही हूँ, आप चाहें तो एक ही जगह पे जॉगिंग वगैरह इस तरह से भी कर सकते हो। बस आपको अपनी बॉडी को रेडी करना है एक्सरसाइज के लिए। इसके अलावा कोई भी एक्सरसाइज जब आप स्टार्ट करते हो तो झटके से आपको स्टार्ट नहीं करनी है, पहले धीरे धीरे से, जैसे अभी ये आप देख ही रहे हो, तो इस तरह से पहले मैंने अपने पाँव को धीरे धीरे से टच किया, उसके बाद फिर अपनी एक्सरसाइज जो है चालू की। तो जैसा भी आप देख रहे हो, पैरों में एक गैप मैंने रखा है और इसके बाद ये जो एक्सरसाइज है ये आपकी कमर का फैट रिड्यूस करने के लिए बहुत बेनिफिशियल है। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है इसमें अगेन आपको बॉडी बैलेंस बना करके रखना बहुत ज़रूरी है। अगर थोड़ा सा भी आपका बैलेंस बिगड़ता है तो कमर में लचक आने का खतरा रहता है, इसलिए बहुत ही संभल करके आपको ये करनी है। करनी कैसे है वो आप देख ही रहे हो। इसके अलावा अगेन यही वाली एक्सरसाइज आप इस तरीके से भी कर सकते हो अगर आपका बॉडी बैलेंस अच्छे से नहीं बना है, क्योंकि जैसा मैं आपको बता रही हूँ कि स्टार्टिंग में आपको धीरे धीरे से स्टार्ट करना है। एकदम से आप ये सोचें कि आप खूब सारी एक्सरसाइज एक ही दिन में कर लोगे तो ऐसा नहीं होता है। आपको धीरे धीरे से अपनी बॉडी को हैबिचुअल बनाना है। उसके बाद फिर जब आप अपनी बॉडी को हैबिचुअल बना लेते हो तो धीरे धीरे से आप जो है इसको बढ़ा सकते हो। तो इसके अलावा देखिए अभी बैठ करके जो एक्सरसाइज मैं कर रही हूँ, अगेन पैरों में गैप है, सेम ये वही है जिसे हमने खड़े होकर के भी किया था। ये आपकी कमर की फ़ैट को रिड्यूस करने में बहुत हेल्पफुल है। अगर आपसे खड़े होकर के नहीं हो पा रही है तो ये बैठ करके भी बहुत ईजिली हो पाती है। नेक्स्ट जो ये है, इससे अगेन आपका जो पेट है वो सपाट बनता है और साथ ही साथ अगर आपकी कमर में कोई भी दर्द रहता है तो उस चीज़ के लिए भी बहुत बेस्ट है। अगेन आपकी जो आर्म फैट है, बाजू का जो चर्बी है वो भी इससे रिड्यूस होता है। तो ये एक्सरसाइज जो है आपको 3 तरह के बेनिफिट देती है। अगर आप इस तरह से ना कर पा रहे हों तो आप अगेन इस तरीके से भी कर सकते हो। देखिए हाथ के ऊपर मैंने हाथ रखा है और जो आपकी ये चिन है ठीक उसके सामने आपको रखना है। और अगेन वैसे ही जब भी आप एक्सरसाइज स्टार्ट करते हो तो जब एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहे हो तो आपको सांस अंदर को खींचना होता है और जैसे ही आप एक्सरसाइज को रिलीज़ कर रहे हो तो आपको सांस भी रिलीज़ करना है। यही जो है हर एक एक्सरसाइज में सांस का फंडा रहता है। इसके बाद ये मैं कर रही हूँ साइकिलिंग। साइकिलिंग थाइस फैट को रिड्यूस करने के लिए बहुत बेस्ट होता है, साथ ही साथ हिप्स फैट को रिड्यूस करने के लिए भी बहुत बेस्ट होता है। तो ये आप इस तरीके से जैसे साइकिल चलाते हैं उसी तरह से आपको करना होता है। इसके अलावा जब आप इसको उल्टी, जैसा अभी आप देख रहे हो इस तरह से उल्टी साइकिलिंग करते हो तो ये आपके हिप्स फैट को बहुत ही तेज़ी से घटाता है। अगर आप रेगुलरली हफ्ता आप करके देखिए आपको खुद ब खुद रिजल्ट जो है देखने को मिलेंगे। तो जितनी भी एक्सरसाइज मैं बता रही हूँ आप कम से स्टार्ट कीजिए, जैसे कि 10 जो इसके राउंड हैं एक दिन में आपने स्टार्ट किए, उसके बाद नेक्स्ट डे 15, 20, 25, 30 इस तरह से 50 तक ले जाइए। और आप अपनी बॉडी के हिसाब से जितना आप कर पा रहे हो उस तरह से आप कीजिएगा। अगेन जैसा कि मैंने आपको बताया कि झटके से कोई भी एक्सरसाइज स्टार्ट नहीं करनी है, धीरे धीरे से पहले अपनी बॉडी को हैबिचुअल बनाइए। उसके बाद देखिए ये मैं पहले 90 डिग्री पे लेके जा रही हूँ, आप इसको 90 डिग्री में भी ले जा सकते हो, 30 डिग्री में भी ले जा सकते हो। अगर थोड़ी सी आप अपनी गर्दन उठा करके इस तरह से कर पा रहे हो तो ये और भी बेस्ट रहता है। ये जो एक्सरसाइज है आपके अपर belly fat पे, लोअर belly fat पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है और आपको खुद फील होता है जब आप लेटे हो तो कि कहाँ पर आपको जो है पेन महसूस हो रहा है। तो जहाँ पर भी आपको पेन महसूस हो रहा होता है उस वो वाले हिस्से से आपका जो है फैट तेज़ी से रिड्यूस हो रहा होता है। तो ये जो अभी आप हम कर रहे हैं ये आपका लोअर belly fat के लिए, जैसे आप अगर आपका बेबी हुआ है तो उसके बाद हमें जो लोअर belly fat की समस्या है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, उस चीज़ के लिए बहुत ही बेस्ट है। इस तरह से क्रंचेज़ आपको करने होते हैं। तो करने कितने हैं मैंने आपको बता दिया कि पहले 10 से स्टार्ट कीजिए और उस हिसाब से आप बढ़ाते चलिए। मुझे प्रैक्टिस है इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा भी कर लेती हूँ और एकदम से आप ज़्यादा स्टार्ट ना कीजिए। और इसके बाद ये देखिए, ये अगेन आपका अपर belly fat के लिए बहुत बेस्ट है। अगर आपको अपर belly fat है ना, जैसे आप साड़ी वगैरह पहनते हो तो अपर belly fat देखने में बहुत अजीब लगता है, उस चीज़ के लिए आप रेगुलरली इसे करते हो तो बहुत बेस्ट आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसके बाद देखिए ये जो एक्सरसाइज है आपका होल, आपका पूरा belly fat के लिए बहुत बेस्ट होता है। इसके अलावा यूट्रस के लिए भी बहुत बेस्ट होता है। अगर आपको पीरियड से रिलेटेड समस्या है तो उस चीज़ के लिए भी बहुत बेस्ट रहता है। तो ये तो हर लेडीज़ को करना ही चाहिए थोड़ी सी देर के लिए। और अगर आप बहुत सारी एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, आपको खाली अपना belly fat ही रिड्यूस करना है, तो सबसे बेस्ट यही चीज़ है, आपको बस ये कीजिए। देखिए आप खुद ही देख पा रहे होंगे कि बॉडी कितना ज़्यादा हमारी नीचे तक टर्न कर रही है, कितना एंगल अभी हम कवर कर पा रहे हैं। तो इस तरह से आपका कमर का फैट इससे काफ़ी रिड्यूस हो जाता है और belly fat रिड्यूस आपका इसी एक्सरसाइज से हो जाता है। जितनी भी एक्सरसाइजेज मैं यहाँ पे चूज़ कर रखी हैं तो ये सब की सब आपकी belly fat रिड्यूस के लिए है। अगर आप सब इन सभी को फॉलो करते हो तो आपको बहुत जल्दी जो है रिजल्ट belly fat रिड्यूस करने में देखने को मिलेंगे। ये जो अभी हम आप देख रहे हो तो इसमें आपको बस एक सर्कल बनाना है पैरों से, बस यही आप ध्यान रखिए दीजिए। पहले आप क्लॉकवाइज कीजिए, फिर एंटी क्लॉकवाइज कीजिए, पहले लेफ़्ट पाँव से कीजिए या फिर राइट, जो भी आपको करना है, जिस भी हिसाब से आप कंफर्टेबल हो तो उस तरह से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। तो बहुत बेनिफिशियल है अगेन belly fat के।
करनी पड़ेगी आपको। अगर इतनी मेहनत आप स्टार्टिंग में नहीं भी कर पा रहे हो, टेंशन की कोई बात नहीं है, हल्की फुल्की स्टार्ट कीजिए। बस ध्यान दीजिएगा कि पूरा दिन भर आपको हाइड्रेटेड रहना है। खूब सारा पानी पीजिए, ज़रूरी नहीं है गर्म ही पीजिए, ठंडा भी पी सकते हो आप। हाँ, बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से बचना चाहिए, फ्रिज का पानी नहीं पीना चाहिए, गला भी उससे ख़राब हो जाता है। और आजकल जैसा कि टाइम चला ही है तो हमें अपनी जो है इम्यून सिस्टम का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। ऐसी कोई भी चीज़ नहीं लेनी है जिससे कि आपको सर्दी जुकाम इस तरह की समस्याएँ हों। तो ये जो आपका एक्सरसाइज होती है यही एकमात्र साधन होती है जिससे कि आपका अपना इम्यून सिस्टम भी बूस्ट रखते हो और साथ ही साथ आपकी बॉडी भी फिट रहती है। हर तरह की समस्याओं का समाधान होता है। अगर आप रेगुलरली एक्सरसाइज करते हो तो आपको कोई भी समस्या नहीं होती, आपकी स्किन अच्छी हो जाएगी, बाल बढ़ेंगे और बॉडी फैट जो है वो भी रिड्यूस होगा, साथ ही साथ आपका इम्यून सिस्टम भी बूस्ट रहेगा, तो कोई भी बीमारी आपको छू भी नहीं सकती हैं। तो बस जी आज से ही स्टार्ट कर लीजिए, बहुत अगर हैवी नहीं करनी है, थोड़ी थोड़ी से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जैसा मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ एकदम से बहुत सारी एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करनी है आपको, थोड़ा थोड़ा करके स्टार्ट कीजिए। जैसे ही आपकी बॉडी जो है हैबिचुअल होती जाती है तो उसको आप फिर थोड़ा थोड़ा करके बढ़ा सकते हो। तो I hope मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।